Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम कुछ ऐसे symptoms के बारे में बात करेंगे जिनसे आप आसानी से ये अनुमान लगा पाएंगे कि आपके garbh में एक लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की। जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उनके मन में ये जिज्ञासा नवे महीने तक चलती रहती है कि आने वाला जो मेहमान है वो लड़का होगा या लड़की, और ये सभी महिलाओं में देखे जाते हैं कि सभी महिलाओं को ये जानने की बहुत ज़्यादा उत्सुकता होती है। तो अगर आप भी जानना चाहती हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो पहला जो लक्षण है फ्रेंड्स कि आपका बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन आप में आ जाना। अगर आप बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी हो गई हैं pregnancy के दौरान, आपको गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, आपका किसी से बात करने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है, पूरे pregnancy में आप चिड़चिड़ी सी हो गई हैं, तो ये लड़का होने के ही लक्षण माने जाते हैं। वहीं अगर pregnancy के दौरान आपको पुरुष संगति से जुड़ी हुई फल हो गए या फिर सब्जियां हो गए आपको बहुत ज़्यादा खाने में पसंद आ रहे हैं या फिर आप सपने में देख रही हैं, तो ये भी लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। जैसे कि सेब हो गए, अनार हो गए, केला हो गए, नारियल हो गए, अमरूद हो गए, और सब्जियों में तुरई हो गए, लौकी हो गए, बैंगन हो गए, आलू हो गए, इस तरह की चीज़ें अगर आप सपने में देखती हैं या फिर आपको खाना बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है जो मेल जेंडर से जोड़कर देखा जाता है, तो ये भी garbh में लड़का होने के लक्षण ही माने जाते हैं। अगला लक्षण है फ्रेंड्स कि अगर pregnancy के दौरान आपको दाल खाना या फिर राजमा खाना, ये सब छोले हो गए, ये सब खाना अगर पसंद नहीं आ रहा है तो ये लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। वहीं लड़की के टाइम पर देखा गया है कि महिलाओं को बहुत ज़्यादा दाल, राजमा, छोले वगैरह खाने का मन करता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये लक्षण हर किसी में दिखाई दे। लेकिन मैंने जहाँ तक सुना है तो मैंने यही सुना है कि जब Baby boy होने वाला होता है तो महिलाओं को दाल, राजमा और छोले उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता है। नेक्स्ट लक्षण है फ्रेंड्स कि अगर आपके टांगों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, ऐंठन रहती है, तो ये भी लड़का होने के लक्षण माने जाते हैं। साथ ही साथ अगर आपके कमर में दर्द रहता है, पेट के निचले हिस्से में दर्द बना रहता है, निप्पल के नीचे दर्द बना रहता है, नीचे वाले हिस्से में, तो ये भी लड़का होने के लक्षण होते हैं। वहीं अगर आपके बालों के ग्रोथ बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, बाल बहुत ज़्यादा घने हो गए हैं, लंबे होने लगे हैं, और साथ ही साथ आपके पूरे बॉडी में भी रोए निकलने लगे हैं, बहुत ज़्यादा बालों के ग्रोथ बढ़ने लगे हैं, फेस पर भी छोटे छोटे रोए निकल गए हैं, अपर लिप्स पर रोए निकल गए हैं, तो ये भी लड़का होने के ही लक्षण होते हैं। वहीं जो Baby boy होने के टाइम में महिलाओं में देखे जाते हैं कि अगर वो चलते वक्त अपने दाएं पैर को पहले उठाती है या फिर बैठकर उठते वक्त वो अपने दाहिने हाथ का सहारा लेकर उठती हैं, तो ये भी लड़का होने के ही लक्षण होते हैं। वहीं अगर उनको बच्चे की हलचल बहुत देर से महसूस होती है, पाँचवें महीने से ज़्यादा फील होती है, तो ये भी garbh में लड़का होने के ही लक्षण होते हैं। तो फ्रेंड्स, इतने सारे लक्षण मैंने आपको बताए हैं जिनसे आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा ये जानना कि आपके garbh में एक लड़का पल रहा है या एक लड़की। तो फ्रेंड्स, कोई भी जो लक्षण होते हैं वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं होते हैं, उनका कोई साइंटिफिक प्रमाण नहीं होता है। तो वीडियो को हंड्रेड परसेंट श्योर ना माने और वीडियो को देखकर कोई भी गलत कदम ना उठाए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियोज़ के साथ मैं मिलती रहूँगी। तब तक के लिए बाय।